कहते हैं ना, जब आप ऊंचाई पाने लगते हो तो हर कोई झुकने को तैयार हो जाता है। China Chandrayaan 3 की सफलता से ललचा गया है। जानेंगे China अब क्या कह रहा है। तो वहीं 100 तेजस के ऑर्डर भारत करना क्या चाहता है। जियोपॉलिटिक्स में धमाल मचा हुआ है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। भारत के खिलाफ जहर उगलने वाले ग्लोबल टाइम्स के सुर मीठे हो गए हैं। अब गोबर टाइम्स अगर कुछ कह रहा है तो समझ लीजिए कि उसके पीछे जिनपिंग कह रहा है। वैसे भी हमने देखा कि किस तरीके से Chandrayaan 3 की सफलता के बाद मंच पर जिनपिंग बातचीत करने के लिए उतावला दिख रहा था। आपको बता दें, मन में ख्याल आएगा कि चीन क्यों भला ऐसा करेगा, चीन तो पहले ही चंद्रमा पर अपना लैंडर उतार चुका है। तो आपको बता दें, चीन ने भले ही चंद्रमा पर अपना कदम रखा हो, लेकिन वो दक्षिणी ध्रुव पर जाने की हिम्मत नहीं जुटा पाया है। भारत दुनिया का पहला ऐसा देश है जो दक्षिणी ध्रुव में कामयाब हो चुका है और भारत और जापान अपने अगले प्रोजेक्ट की घोषणा कर चुके हैं। आपको बता दें, पहली बार वो China और वो गोबर टाइम्स जो कभी कहता था भारत China की बराबरी ही नहीं कर सकता है, उसने कसीदे कढ़ने शुरू कर दिए हैं। और जब कसीदे कढ़े जाते हैं तो कुछ न कुछ बीच में बात जरूर होती है। वही चीज़ है। अब इन्होंने सीधे सीधे कहना शुरू कर दिया है कि देखो, हम समझ रहे हैं कि Chandrayaan 3 लॉन्च हो चुका है, पहुंच चुका है, आपने बहुत अच्छा काम किया है, पर ना जियोपॉलिटिक्स को और जो अनुसंधान है, जो खोज है, जो स्पेस की चीज़ें हैं, इसे ना मिक्स मत करो। जियोपॉलिटिक्स और इसे मिलाओ मत, इसे अलग-अलग रखो। जो तुम्हारा ज्ञान है उस ज्ञान को साझा करो, जो अनुभव है उसको बांटो और अंतरिक्ष यात्रियों को ट्रेनिंग दो। चलो हम दोनों मिलकर साथ काम करते हैं। हम ब्रिक्स के मेंबर हैं, हम एससीओ के मेंबर हैं, हम दोनों मिलकर आगे बढ़ेंगे और जो चीज़ें हैं उसे हासिल करेंगे। विज्ञान को राष्ट्रीय सीमाओं में मत रखो, इसे बाहर कर दो। पूरी मानवता की भलाई और प्रगति के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। हम ऐसे कार्यक्रम की सराहना करते हैं। ये अजीब नहीं लग रहा है? ये क्या बोल रहा है? क्या खा लिया है इसने? इसने खा कुछ नहीं लिया है। इसे अब समझ में आ गया है कि भारत चांद पे पहुंच चुका है। कुछ दिन पहले तक तो नासा ने खुद ही कहा था कि भैया चांद पर कब्जा करने के फिराक में है China, और चौ से China, चौ से चंदा मामा। चीन की नज़र चांद के ऊपर बहुत पहले से है, पर उसकी सफलता के बजाय भारत की सफलता हो गई। कहा तो ये जा रहा है कि लूना 25 जो चांद पर पहुंचना था, उस लूना 25 के पीछे कहीं ना कहीं China भी था।
हालांकि जब ये मिशन फेल हो गया तो चाइना ने अपना पल्ला झाड़ लिया। चाइना ही चाह रहा था कि दक्षिणी ध्रुव पर पहले रूस उतरे, ये भी बात कही जाती है। खैर, लेकिन उनकी मनोकामनाएं पूर्ण नहीं हुई। अब जब मनोकामना पूर्ण नहीं हुई तो भारत को दिव्य ज्ञान दे रहा है ताकि भारत अपना सारा डेटा सब कुछ साझा कर ले। और एक बार सब कुछ साझा हो गया तो उसके बाद तो माहिर है चीन ये कहने में कि तू कौन मैं खामखा। खैर, भारत बहुत अच्छे से समझता है कि चाइना के मन में क्या है, इसलिए आपने देखा होगा Chandrayaan 3 की कामयाबी के बाद भले ग्लोबल टाइम्स और चाइना कुछ भी चाह रहा हो, पर भारत जापान के साथ आगे बढ़ रहा है। एक और चीज़ नोटिस की गई और वो भी ब्रिक्स की मीटिंग के दौरान ही नोटिस की गई। जब भारत मंच पे खड़ा था तब ये देखा गया कि जिनपिंग बार-बार बातचीत करने की कोशिश कर रहे थे। ये कुछ नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ Chandrayaan 3 के लैंडिंग की वजह से है, ताकि वहाँ की जानकारियाँ चाइना तक पहुँच सके। जिनपिंग की पूरी बॉडी लैंग्वेज इस बात की गवाही दे रही थी चीख चीख कर कि चाइना इस वक्त भारत से बातचीत करने में उतावला है। हालांकि अगर इसका कुछ फायदा बॉर्डर पर मिलता है तो ये बहुत अच्छी बात होगी। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं भारत ने हड़कंप सा मचा दिया है। अब तो हमने देखा कि भारत ने सबसे पहले तेजस विमानों की तैनाती शुरू कर दी है बॉर्डर वाले इलाकों में, और ये भी कहा जा रहा है कि जल्द ही राफेल विमानों को आईएनएस विक्रांत के ऊपर भेजा जाएगा। अनाउंसमेंट खुद नेवल चीफ आर हरि कुमार ने किया है और उनका कहना है कि जल्द ही राफेल विमानों की तैनाती को लेकर कुछ न कुछ फैसला होगा, खास तौर पर जो आगरा नेवल बेस है उसके लिए। इस वक्त आईएनएस विक्रांत में फाइटर फ्लीट की बात करें तो इसमें मिग 29 विमानों की तैनाती की गई है, पर जल्द ही इसमें राफेल एम फाइटर जेट को लगाया जाएगा जो कि मिग 29 को रिप्लेस करेंगे। एक तो हम लोगों ने ये देखा कि अगर राफेल एम फाइटर जेट की तैनाती होती है तो ये इस नौसेना की ताकत को बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा। पर ऐसा लगता है जैसे भारतीय वायुसेना अब बड़ी तबाही मचाने के चक्कर में है। Chandrayaan 3 की सफलता के बाद एक के बाद एक खबर खुशखबरी वाली आई, जिसमें से एक हमने ये भी देखा कि तेजस विमानों में अस्त्रा एम के वन का परीक्षण किया गया और इस मिसाइल ने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिया। कहने का अर्थ है कि अब तेजस में लगभग ऐसी मिसाइलें आ गई हैं जो हर क्षमता वाली हैं।
और जितना बड़ा ऑर्डर इस बार तेजस का दिया गया है, इतना बड़ा ऑर्डर कभी भी नहीं दिया गया था। Last order LCA mark one Tejas का था तेरासी एयरक्राफ्ट का, और आपको बता दें ये 2024 तक डिलीवर्ड होने वाले हैं। एलसीए मार्क वन में ही एडवांस एवियोनिक्स और रडार लगे हुए हैं। आत्मनिर्भर प्लान के तहत बनाए गए तेजस को लेकर अब एक नया ऑर्डर दिया गया है, और ये जो नया ऑर्डर है, ये नया ऑर्डर है 100 LCA Tejas mark one fighter jet का। वैसे कहा जा रहा है कि 100 फाइटर जेट जो होंगे इसमें से बहुत सारे मिग 21 फाइटर जेट को रिप्लेस करेंगे, और ये फैसला एयर चीफ मार्शल द्वारा लिया गया है। जल्द ही इसका ऑर्डर एचएएल को दे दिया गया है। एयरफोर्स ने डिसाइड किया है कि वो 100 और एलसीए मार्क वन तेजस को खरीदेगी। ये प्रपोजल सबमिट कर दिया गया है डिफेंस मिनिस्ट्री को। डिफेंस मिनिस्ट्री जल्द ही इसे क्लियर कर देगी। कहा जा रहा है अब इंडियन एयरफोर्स में बहुत बड़ी संख्या में आपको तेजस विमान देखने को मिलेंगे। कहा जा रहा है अगले पंद्रह सालों में, आने वाले पंद्रह सालों के अंदर ये जो वायुसेना है उसके पास 40 एलसीए, 180 एलसीए मार्क वन और कहा जा रहा है कम से कम 120 एलसीए मार्क टू होने जा रहा है। मतलब ये बहुत बड़ी संख्या है जो अगले पंद्रह सालों में भारतीय वायुसेना को देखने को मिलेगी। इसका मतलब ही है कि तेजस एक ज़बरदस्त फाइटर जेट है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर ज़रूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।